Audition Hall में आपको exactly करना क्या है जल्दी से जल्दी स्क्रिप्ट किस तरीके से याद की जाए उसी के साथ साथ characterization, improvisation, imagination, performance ऐसे सारे points कवर करने के लिए इस channel में एक नई series में शुरू कर रहा हूँ जिसका नाम है Audition Hall इस series में मैं आपको 7 videos देने वाला हूँ जिसमें Audition Hall में exactly क्या करना है वो बताया जाएगा देखें दोस्तों यकीन कीजिए कि ऐसे points कभी किसीने नहीं बताया होंगे आप जब Audition Hall में Audition देने जा रहे हो तो ये points फॉलो कीजिए क्योंकि दोस्तों मैं ये नहीं बता रहा हूँ कि आप select हो जाने चाहिए या फिर आप select हो जाओगे मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आप ही select होने चाहिए नमस्कार दोस्तों मैं शिवम सालियान और आप देख रहे हो Auditions Only और इन 7 वीडियो के बाद आपको 8th नमबर का वीडियो दूँगा जिसमें ये बताऊंगा कि Audition Hall में अगर आपसे अच्छा कोई actor आया है उसका Audition आपसे भी अच्छा हुआ है फिर भी casting director हो या फिर assistant director हो वो आपको भी prefer करेंगे क्योंकि क्या हैं दोस्तों जब हम Audition लेते हैं तो हमें पता होता है कि आप लोगों से कौन-कौन सी गलतिया हुई है और जब Audition Hall में सब Audition खत्म होने के बाद मुझे पता है कि क्या process follow किया जाता है हम किस तरीके से Auditions लेते हैं उस तरीके से ये series बनाई गई है तो last तत देखते रहिए और दोस्तों अगर आप actor बनना चाते हो तो एक बार playlist में जाकर भी देख लीजिए मैं monologue और acting, audition ऐसे कई videos में upload करते रहता हूँ और अगर आपको कोई problem आ रही है तो मुझे comment में बताईए मैं उस पर आपको perfect solution, एक perfect answer दूँगा और वीडियो अच्छा लगे तो like कीजिए, वीडियो अच्छा ने लगे तो comment कीजिए और अपने actor दोस्तों को ये channel share कीजिए ये series उने complete करने लगाईए और आप भी channel को subscribe कीजिए और practice करते रहे है Thank you दोस्तो, thanks for your time, love you